Hello everyone, welcome back to my channel. Viewers, आज की इस वीडियो में मैं डेली बोले जाने वाले वर्ड्स के मतलब बताऊंगी और साथ में मैं उसको एक्सप्लेन करूंगी सेंटेंस के द्वारा। जो आज के वर्ड्स हैं वो बहुत ही यूज़फुल हैं और कॉमन भी हैं, जो हमारे डेली बोले जाने वाले सेंटेंसेस में यूज़ किए जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है no less than. No less than का मतलब होता है से कम नहीं, से कम नहीं। जहाँ पर भी आपको यूज़ करना हो से कम नहीं, तो आप वहाँ पर बोलेंगे no less than. For example, party में पचास से कम आदमी नहीं थे। पार्टी में पचास से कम आदमी नहीं थे, तो आप इसको english में बोलेंगे there were no less than fifty people at the party. There were no less than fifty people at the party. Move to the next one, elegant. Elegant का मतलब होता है बहुत सुंदर। एलिगेंट जहाँ पर भी आपको कहना हो किसी भी वाक्य में बहुत ही सुंदर, तो आप वहाँ पर english में बोल सकते हैं एलिगेंट। एलिगेंट। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि अगर आपको किसी को कहना हो उसने बहुत ही सुंदर काला सूट पहना हुआ था, उसने बहुत ही सुंदर काला सूट पहना हुआ था। आप यहाँ पर पिक्चर से रिलेट भी कर पाएंगे, बहुत ही सुंदर काला सूट पहना हुआ है, तो यहाँ पर उसने बहुत ही सुंदर काला सूट पहना हुआ था, तो आप इसको english में बोलेंगे she was wearing an elegant black suit. She was wearing an elegant black suit. She was wearing an elegant black suit. Move to the next one, safe and sound. Safe and sound का मतलब होता है सही सलामत। सही सलामत, आपको किसी भी वाक्य में सही सलामत का प्रयोग करना हो तो आप वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं safe and sound. Safe and sound यानी कि सही सलामत। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि अगर आपको किसी को कहना हो हम सही सलामत घर पहुंच गए, हम सही सलामत घर पहुंच गए, इस वाक्य में सही सलामत का प्रयोग हुआ है, तो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं सेफ एंड साउंड का। तो आप इसको english में बोलेंगे we arrived home safe and sound. We arrived home safe and sound. हम सही सलामत घर पहुंच गए। We arrived home safe and sound. Move to the next one. The next word is contradict. Contradict का मतलब होता है विरोध करना। विरोध करना, कॉन्ट्राडिक्ट। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि अगर आपको किसी को कहना हो वे हर समय एक दूसरे का विरोध करते रहते हैं, वह हर समय एक दूसरे का विरोध करते रहते हैं, तो इस वाक्य में विरोध का वर्ड आया है, तो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं कॉन्ट्राडिक्ट का। तो आप इसको english में बोलेंगे they contradict each other all the time.
They contradict each other all the time. वह हर समय एक दूसरे का विरोध करते रहते हैं। They contradict each other all the time. चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कॉन्ट्रेरी। कॉन्ट्रेरी का मतलब होता है विपरीत या फिर उल्टा। उल्टा या फिर विपरीत, तो आप वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं कॉन्ट्रेरी का। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि अगर किसी को कहना हो नतीजा हमारी अपेक्षा विपरीत है, नतीजा हमारी अपेक्षा विपरीत है, तो इस वाक्य में विपरीत का प्रयोग हुआ है, तो आप इस वाक्य में यूज़ कर सकते हैं कॉन्ट्रेरी का english में। परिणाम हमारी अपेक्षा के विपरीत है, तो आप इसको english में बोलेंगे the result is contrary to our expectation. The result is contrary to our expectation. Move to the next one. The next word is mean. Mean का हिंदी मीनिंग होता है मतलब होना। मतलब होना यानी कि मीन। किसी भी वाक्य में आपको मतलब होना का प्रयोग करना हो तो आप वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं english में मीन। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि अगर आपको किसी को कहना हो मेरा मतलब आपको नुकसान पहुंचाना नहीं था, मेरा मतलब आपको नुकसान पहुंचाना नहीं था, तो इस वाक्य में मतलब आया है, तो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं मीन का। मेरा मतलब आपको नुकसान पहुंचाना नहीं था, तो आप इसको english में बोलेंगे I didn't mean to harm you. I didn't mean to harm you. I didn't mean to harm you. Move to the next one. On behalf of. On behalf of. On behalf of का मतलब होता है की तरफ से, की तरफ से। ऑन बिहाफ ऑफ। किसी भी वाक्य में आपको की तरफ से यूज़ करना हो तो आप इसको english में कहेंगे on behalf of. For example, जैसे कि अगर आपको किसी को कहना हो उसने अपने भाई की तरफ से बात की या फिर उसने अपने भाई की ओर से बात की, तो यहाँ पर आप english में यूज़ करेंगे ऑन बिहाफ ऑफ का। उसने अपने भाई की ओर से बात की, तो आप इसको english में बोलेंगे he spoke on behalf of his brother. He spoke on behalf of his brother. उसने अपने भाई की ओर से बात की। He spoke on behalf of his brother. Move to the next one. Again and again. Again and again का मतलब होता है बार बार, बार बार। किसी भी वाक्य में आपको बार बार का प्रयोग करना हो तो आप वहाँ पर english में यूज़ करेंगे again and again. Again and again. Again and again का मतलब होता है बार बार। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि अगर आपको किसी को कहना हो हमें एक ही गलती बार बार नहीं दोहरानी चाहिए। हमें एक ही गलती बार बार नहीं दोहरानी चाहिए। तो इस वाक्य में बार बार का प्रयोग हुआ है, तो आप यहाँ पर यूज़ करेंगे अगेन एंड अगेन का। We shouldn't commit the same mistake again and again. We shouldn't commit the same mistake again and again. Move to the next one, ups and down. Ups and down का मतलब होता है उतार चढ़ाव। उतार चढ़ाव, ups and down, ups and down को कहते हैं उतार चढ़ाव, उतार चढ़ाव। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि अगर आपको किसी को कहना हो उसने अपने जीवन में बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं, उसने अपने जीवन में बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं, तो आप इसमें यूज़ करेंगे अप्स एंड डाउन का। उसने अपने जीवन में बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं, तो आप इसको english में बोलेंगे she has seen a lots of ups and down in her life. She has seen a lots of ups and down in her life. इस सेंटेंस में उतार चढ़ाव का प्रयोग हुआ है, तो इसमें यूज़ कर रहे हैं अप्स एंड डाउन का। She has seen a lots of ups and down in her life. She has seen a lots of ups and down in her life. Move to the next one. The next word is whatever. Whatever का मतलब होता है जो कुछ भी, जो कुछ भी। जहाँ पर भी आपको कहना हो किसी भी सेंटेंस में जो कुछ भी, तो आप वहाँ पर यूज़ करेंगे english में वॉटेवर का। फॉर एग्जाम्पल, जो कुछ भी तुम्हारा है वो मेरा है। जो कुछ भी तुम्हारा है वो मेरा है, तो आप इसको english में बोलेंगे whatever you have is mine. Whatever you have is mine. जो कुछ भी इस सेंटेंस में, इस वाक्य में जो कुछ भी आया है तो यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं वॉटेवर का। जो कुछ भी तुम्हारा है वो मेरा है। Whatever you have is mine. The next sentence is जो कुछ भी तुम्हें कहना है अभी कहो। जो कुछ भी तुम्हें कहना है अभी कहो, तो आप इसको english में बोलेंगे whatever you have to say say now. Whatever you have to say say now. आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.